सोशल मीडिया के जमाने में लोग वायरल होने के लिए कुछ भी करते हैं। इसका जीता जागता उदाहरण Bihar से अभी हाल ही में देखने को मिला था, जिसमें वायरल होने की दीवानगी भी देखने को मिली। ये कोई और नहीं बल्कि Bihar का फर्जी IPS मिथिलेश मांझी था, जिसको पुलिस ने नकली आईपीएस की वर्दी में गिरफ्तार किया था, जिसका वीडियो इतना ज्यादा वायरल हुआ कि अब वो फर्जी IPS मिथिलेश मांझी हीरो बन चुका है। लेकिन उससे भी हैरान करने वाली बात है कि अब वो खुद ही लोगों को ठग रहा है। नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी में आपका बहुत बहुत स्वागत है और कैपिटल टीवी के सभी दर्शकों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। Bihar के वायरल फर्जी IPS मिथिलेश मांझी को लेकर एक ऐसा चौंकाने वाला खुलासा हुआ है जिसके बाद पुलिस भी हैरान रह गई है। दरअसल Bihar के Jamui में एक नकली IPS अफसर मिथिलेश मांझी ने बेरोजगार युवाओं को रेलवे में नौकरी दिलाने का झांसा देकर करीब दो लाख रुपए की ठगी की है। मिथिलेश खुद को ठगी का शिकार बता रहा था, लेकिन पुलिस जांच में वो खुद mastermind निकला। आरोप है कि उसने युवाओं को Jamui station ले जाकर railway guard दिखाकर नौकरी पक्की होने का भरोसा दिलाया, उनसे पैसे ऐंठ लिए। पीड़ित युवकों ने Sikandra थाने में शिकायत की है। पुलिस ने उन्हें लखीसराय जिले के हलसी थाने में मामला दर्ज कराने को कहा है।
बारह लड़कों से वसूले एक लाख पंचानबे हजार।
मिथिलेश मांझी ने बेरोजगार युवाओं को रेलवे में नौकरी का सपना दिखाकर उनके साथ धोखाधड़ी की है। उसने लगभग 12 लड़कों से एक लाख पचानवे हजार रुपए की ठगी की। मिथिलेश ने युवाओं को विश्वास दिलाने के लिए उन्हें Jamui रेलवे स्टेशन ले जाकर railway guard को दिखाया और कहा कि ये नौकरी मिलेगी। उसने लाल और हरे रंग की झंडी दिखाकर नौकरी पक्की होने का दावा किया। पीड़ित युवकों ने बताया कि जब उन्होंने मिथिलेश से कहा कि वो पढ़े लिखे नहीं हैं तो उनकी नौकरी कैसे लगेगी, इस पर मिथिलेश ने कहा कि मैं भी तो पढ़ा लिखा नहीं हूं, लेकिन IPS बन गया ना। ठगी का शिकार हुए एक युवक विमल मांझी ने बताया कि मिथिलेश मेरे पास आया और उसने नौकरी के बदले मुझसे पंद्रह हजार लिए, उसके बाद फिर तेरह हजार लिए और कहा कि सारे कागजात पटना से बनकर आएंगे। विमल ने आगे बताया कि मिथिलेश मुझे Jamui station भी ले गया और कहा कि यह नौकरी मिलेगी। नौकरी लगाने के नाम पर मुझसे नब्बे हजार रुपए ठग लिए। पुलिस की जांच के बाद हमें सच्चाई का पता चला। एक अन्य पीड़ित जयराम कुमार ने बताया कि मिथिलेश के फूफा सुखो ने बताया कि मिथिलेश अब एसपी बन गया है, अब मेरी भी रेलवे में नौकरी लग जाएगी।
डेढ़ लाख दो और रेलवे में नौकरी लो।
इतना ही नहीं, जयराम ने आगे कहा कि मिथिलेश के फूफा सुखो ने कहा कि इसके लिए मुझसे डेढ़ लाख रुपए की मांग की गई थी, जिसमें मैंने बारह हजार रुपए ही दिए। वहीं एक और पीड़ित लालजी मांझी ने बताया कि मुझे बताया गया कि रेलवे में नौकरी लगने के लिए एक लाख पचास हजार रुपए लगेगा। रुपया लेकर मिथिलेश यहां से भाग निकला, जिसके बाद हम लोग पुलिस से मदद लेने थाने पहुंचे। फिलहाल पीड़ितों की शिकायत पर पुलिस मामले की जांच कर रही है।
fake IPS केस में बड़ा खुलासा।
पुलिस वर्दी पहन फर्जी आईपीएस बनकर घूमने वाले जिस मिथिलेश कुमार के बारे में पुलिस ने खुलासा करके बताया था कि उसने आईपीएस बनने के लिए किसी को दो लाख रुपए नहीं दिया था, वो खुद पुलिस की वर्दी सिलवा फर्जी आईपीएस बन गया था। मिथिलेश के बारे में ये मामला सामने आया है कि मासूम सा दिखने वाला ये लड़का काफी शातिर और चालाक है। फर्जी आईपीएस बनने के लिए दो लाख रुपए देने की मनगढ़ंत कहानी गढ़ दी, लेकिन रियल लाइफ में वो दूसरों को नौकरी दिलाने के नाम पर अब तक लाखों रुपए की ठगी कर चुका है, जिसके शिकार करीब आधा दर्जन लोग बन चुके हैं। कुछ युवकों को रेलवे में नौकरी दिलाने का दिलासा देते हुए उसने railway guard की झंडी भी दे दी और उसकी नौकरी लग गई। फर्जी आईपीएस मिथिलेश का फर्जीवाड़े को लेकर कुछ लोगों ने सिकंदरा थाने में पुलिस को शिकायत भी दी है। अब मिथिलेश कुमार के बारे में एक नया मामला सामने आया है। मिथिलेश नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी का काम अपने फूफा सुखो मांझी के साथ मिलकर करता है।
फर्जी आईपीएस की पूरी फर्जी कहानी।
बताया जा रहा है कि मिथिलेश के फूफा सुखो मांझी अपने गांव लखीसराय जिले के गेरुआ के अपने ही समाज के लोगों से ठगी कर रहा है। लालजीत मांझी का कहना है कि नौकरी के नाम पर ठगी करते हुए मिथिलेश ने दूसरे से एक लाख पांच हजार रुपए लिया। मिथिलेश ने उसे बताया था कि वो रेलवे विभाग में नौकरी दिलवा देगा, वो एसपी बन गया है। लालजी ने तब मिथिलेश से बताया था कि वो पढ़ा लिखा नहीं है, तो मिथिलेश ने कहा था कि वो भी तो पढ़ा लिखा नहीं है, आईपीएस बना नहीं कि उसकी नौकरी रेलवे में पक्की है, दो लाख लगेंगे, नौकरी नहीं लगी तो अब रुपए वापस मांगते हैं तो वो फरार है। पता चला है कि वो फर्जी आईपीएस है, तब पुलिस से जाकर गुहार लगाई है।
खुद को बताता आईपीएस अधिकारी।
ठगी के एक और शिकार प्रवीण मांझी ने बताया कि सुखो मांझी ने उसकी मुलाकात मिथिलेश से करवाई थी। रेलवे में नौकरी दिलाने के लिए उससे कई बार कर के कुल नब्बे हजार ले लिए गए। मिथिलेश खुद प्रवीण के घर जाता था और रुपए लेकर आता था। मिथिलेश खुद को आईपीएस अधिकारी बताता था और वर्दी एक बैग में रखता था। प्रवीण मांझी ने यह भी कहा कि मिथिलेश Jamui station पर रेलवे टिकट काउंटर पर उसे ले गया था और बतलाया था कि यही तुम्हारी नौकरी लगेगी। प्रवीण का कहना है कि जब उसे पता चला कि मिथिलेश फर्जी आईपीएस है और जब उसे अपने रुपए की वापसी की मांग की तो वो मेरे नंबर को उसने ब्लॉक कर दिया।
पुलिस ने जाना मामला, अब एक्शन की बारी।
एक और युवक जयराम मांझी ने बताया कि मिथिलेश के साथ सुखो मांझी नाम का एक शख्स आया था।
जो कि उसका फूफा है। उसने बताया कि ये एसपी है, तुम्हें रेलवे में नौकरी लगा देगा। डेढ़ लाख रुपए की मांग की गई। इसके बदले अभी तक वो बारह हजार रुपए दे चुका था और ठगी के इस मामले में कुछ लोगों ने सिकंदरा थाने में आवेदन दिया, क्योंकि मिथिलेश की लखीसराय जिले के हलसी इलाके का वो रहने वाला है और ठगी का आरोप लगाने वाले भी इसी संबंध में पुलिस जो है अब आगे की कार्रवाई कर रही है।
पुलिस वर्दी में धरा गया था फर्जी आईपीएस।
चर्चा है कि क्या सोशल मीडिया पर वायरल होने के लिए मिथिलेश ने कहीं खुद तो ये साजिश नहीं रची थी। चर्चा ये भी है कि पुलिस और मीडिया की आंख में धूल झोंककर मिथिलेश घर से फरार होकर पटना में लड़कियों के साथ मूवी और रील्स बनाते जा रहा है, जो लोगों को ठगी का शिकार भी बना चुका है, लेकिन उस पर कार्रवाई नहीं हो रही है। आपको बता दें कि बीते सितंबर महीने में 20 तारीख को Jamui जिले के सिकंदरा पुलिस ने फर्जी आईपीएस मिथिलेश को पुलिस वर्दी में पकड़ा था।
सोशल मीडिया पर फर्जी आईपीएस नाम से छाया।
पुलिस ने बताया कि मिथिलेश लखीसराय के हलसी इलाके का रहने वाला है और इसी इलाके के तीन लोगों ने सिकंदरा पुलिस को आवेदन देकर रेलवे में नौकरी देने के नाम पर लाखों रुपए की ठगी का आरोप लगाया है। आरोप लगाने वाले इन लोगों के मुताबिक मिथिलेश ने इन्हें railway guard वाली झंडी भी देते हुए कहा था कि नौकरी जल्द मिल जाएगी। इन लोगों का कहना है कि वो खुद को आईपीएस बताता था और नौकरी देने के नाम पर रुपए लेकर फरार हो गया। फिलहाल मिथिलेश सोशल मीडिया पर फर्जी आईपीएस के नाम से छाया हुआ है। वो पटना के अलावा दूसरी जगहों पर भी लड़कियों के साथ रील्स और मूवी बना रहा है।
यूट्यूब पर रिलीज हुआ फिल्म का ट्रेलर।
इतना ही नहीं, Bihar के Jamui जिले में आईपीएस की वर्दी पहनकर फर्जीवाड़ा करने वाला मिथिलेश मांझी लगातार सुर्खियों में है। एक तो ठगी और दूसरे वो हीरो बनने के चक्कर में जबरदस्त सुर्खियां बटोर रहा है, क्योंकि मिथिलेश अब हीरो बनने की राह पर निकल पड़ा है। उसकी फिल्म का ट्रेलर भी यूट्यूब पर रिलीज किया गया। 4 नवंबर को यूट्यूब पर ही फिल्म रिलीज होगी। फिल्म का नाम फर्जी आईपीएस है। मिथिलेश मांझी भी फर्जी आईपीएस के नाम से ही सुर्खियों में आता था और फिल्म का नाम भी फर्जी आईपीएस रखा गया है। फिल्म के ट्रेलर को काफी ज्यादा व्यूज भी मिल चुके हैं। आपको बता दें, इससे पहले मिथिलेश मांझी का यूट्यूब पर गाना भी रिलीज हो चुका है। सिंगर के बाद अब वो एक्टर के रोल में नजर आने वाला है। मिथिलेश मांझी तब चर्चा में आया था जब Jamui में वो आईपीएस की वर्दी पहनकर घूम रहा था। लोगों की शिकायत पर पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया था। पुलिस को उसने बताया था कि मनोज सिंह नाम के एक शख्स ने उसे आईपीएस बनाने का वादा किया था, जिसके बदले में उसने दो लाख तीस हजार रुपए मांगे थे और इसके लिए मिथिलेश ने अपने मामा से 2 लाख रुपए लेकर मनोज को दिए थे। लेकिन बाद में पुलिस जांच में मिथिलेश के दावे फर्जी साबित हुए थे। वहीं मिथिलेश के मामा ने सारे दावों को खारिज कर दिया था और बताया था कि मिथिलेश ने मां के इलाज के लिए साठ हजार, घर बनाने के लिए पैंतालीस हजार और शादी के वक्त पचास हजार रुपए मांगे थे, लेकिन आईपीएस बनने या नौकरी के लिए कभी पैसे नहीं मांगे थे। यही नहीं, मिथिलेश ने जिस मनोज सिंह का नंबर दिया था वो भी कई महीनों से बंद पड़ा था। मिथिलेश ने अपने बयानों से पुलिस को गुमराह किया था और आईपीएस के बदले दो लाख तीस हजार रुपए देने की बात फर्जी निकली थी और अब मिथिलेश की फर्जी आईपीएस के नाम से ही यूट्यूब पर फिल्म रिलीज होने वाली है, जिसका ट्रेलर भी लॉन्च हो चुका है। यानी कुल मिलाकर फर्जी आईपीएस मिथिलेश मांझी पर अब आगे क्या कुछ एक्शन देखने को मिलेगा, ये काफी अहम है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।